नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti IAS की इस नई वीडियो में स्वागत है आपका। आज हम बात करेंगे great Indian bustard recovery programme के बारे में। जी हाँ, वही great indian bustard जो कि भारत में ही केवल पाया जाता है और इस समय अगर हम इस पक्षी के आकार को देखें तो ये उड़ने वाले जो भी पक्षी होते हैं उसमें सबसे भारी उड़ने वाले पक्षियों की श्रेणी में खुद को शुमार करता है। इसमें अगर जो मेल पक्षी है उसके वजन की बात करें तो लगभग 18 किलोग्राम उसका वजन होता है, लगभग एक मीटर लंबा ये पक्षी होता है। इसके रंग की बात करें तो भूरे ग्रे रंग का इसका शरीर होता है और लंबी गर्दन से ये युक्त होता है। इसकी संख्या कभी 700 के आंकड़े को छूती थी, वर्तमान में ये 150 से भी नीचे सिमट कर रह गई है। ऐसे में अगर इसकी संख्या के लिहाज से देखा जाए तो ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में अपने आप को शामिल करती है, इसलिए एक चिंता का विषय है। तो इसी के संरक्षण के लिए, इसी के पुनरुत्थान के लिए, पुनर्प्राप्ति के लिए हम कह सकते हैं कि great Indian bustard recovery programme चलाया जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि वास्तव में ये great Indian bustard recovery programme क्या है। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले उन बिंदुओं पर नजर डालते हैं जिसके अंतर्गत आज की हमारी चर्चा केंद्रित होगी। खबर की बात करेंगे, चर्चा में क्यों है, great indian bustard के बारे में कुछ तथ्य होंगे, साथ ही साथ जीआईबी पुनर्प्राप्ति योजना संरक्षण कार्यक्रम अर्थात जो रिकवरी प्रोग्राम चलाया जा रहा है उसके बारे में हम समझेंगे, उसकी यात्रा कहां से शुरू हुई, आगे का क्या प्लान है, साथ ही इससे संबंधित कुछ अन्य कार्यक्रम जो संचालित किए जा रहे हैं उसको देखने के साथ अंत में एक अभ्यास प्रश्न होगा जिसकी जिम्मेदारी हमेशा की तरह आपकी होगी कि कमेंट बॉक्स में आप इसका उत्तर दें। साथ ही साथ सामान्य अध्ययन के प्रश्न पत्र दो से जोड़ के इसको आप देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और पीडीएफ को अगर आप पाना चाहते हैं इस कार्यक्रम के तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाके Indepth को आप फॉलो कर सकते हैं। बात खबर की करेंगे। खबर है एक्सप्लेन्ड सेक्शन से the Indian express के critically endangered great Indian bustards recovery programme and what lies ahead. इस खबर के आलोक में आज की चर्चा हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे great indian bustard के बारे में। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, great indian bustard जो है वो राजस्थान का राजकीय पक्षी भी है। भारत का एक राज्य राजस्थान है और राजस्थान का राजकीय पक्षी भी यह है, इसको गौरव प्राप्त है। एक बड़ा पक्षी है, इसका आकार काफी बड़ा है और जो उड़ने वाले बड़े पक्षी हैं उनकी श्रेणी में ये भी अपना स्थान रखता है। ये केवल भारत में पाया जाता है और भारत में पाए जाने के साथ साथ सबसे गंभीर रूप से जो संकटापन्न जो पक्षी होते हैं, क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में जो पक्षी आते हैं उसके अंतर्गत ये भी शामिल है। घास के मैदान के एक प्रमुख संकेतक प्रजाति के रूप में इसको देखा जाता है। अब संकेतक प्रजाति क्या होती है? मतलब एक ऐसी प्रजाति जिसकी मौजूदगी, जिसकी अनुपस्थिति या जिसकी संख्या उस क्षेत्र में पूरे पारिस्थितिक तंत्र के स्वास्थ्य के बारे में संकेत देती हो, उसको हम संकेतक प्रजाति के तौर पे जानते हैं। उदाहरण के तौर पर आप देख सकते हैं, जैसे जुगनू, किसी स्थान पर अगर जुगनू की संख्या प्रभावित होती है, कम होती है, नहीं पाया जाता है, तो ये अनुमान लगाया जाता है कि यहाँ पर प्रदूषण बढ़ गया है। तो वहां पर जुगनू प्रदूषण के एक संकेतक के रूप में काम करता है। तो वैसे ही जो घास के मैदान है वहां की एक संकेतक प्रजाति के रूप में great indian bustard को देखा जाता है। अधिकांशतः राजस्थान और गुजरात में ये पाया जाता है, लेकिन साथ साथ कम मात्रा जो इसकी है वो महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में भी इस प्रजाति की संख्या कम ही सही लेकिन देखी जाती है। बात अगर सुभेद्यता की करेंगे तो इसकी सुभेद्यता जो है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में पहले तो ये है, ये आपको मैंने पहले भी बताया। साथ ही साथ इसके कुछ प्रमुख कारण है, वो कौन से ऐसे कारण है जिसकी वजह से इसकी संख्या प्रभावित हुई। जो कभी 700 का आंकड़ा के आसपास हमको इसकी संख्या दिखाई देती थी वो अब घट के 150 से भी नीचे आ गया। तो देखिए इसका बहुत सारा कारण है, कोई एक कारण तो है नहीं। उसमें एक प्रमुख कारण यह है कि जो कृषि क्षेत्र की बढ़ती जो तादाद है, कृषि क्षेत्र का बढ़ता आकार है, एक तो वो प्रमुख कारण है। दूसरा जो शिकारी होते हैं जो इनके अंडों का शिकार करते हैं, इन पक्षियों का शिकार करते हैं, जैसे कुत्ते हो गए, मॉनिटर लिजर्ड हो गए, खुद मानव हो गया जो कि इनके अंडों का विनाश करता है, जिसके जिससे इनकी संतति आगे बढ़ने में बाधा आती है। साथ ही साथ जो ओवरहेड बिजली लाइनें होती हैं, ओवरहेड बिजली लाइनों से ये टकरा जाते हैं और जिसके कारण भी इनकी काफी भारी मात्रा में इनकी मृत्यु होती है। इस बात को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका भी दाखिल की गई थी कि जो ओवरहेड बिजली लाइनें हैं इनके पाए जाने के क्षेत्र में उनको वहां से उनका निराकरण किया जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह माना, सरकार ने माना कि इतनी बड़ी मात्रा में ओवरहेड जो बिजली लाइनें हैं उनको हटाना तो संभव नहीं है, लेकिन इस दिशा में सोचते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी का गठन किया और वो कमेटी आगे कार्य की, उसने अपने विचार रखे और इसके संरक्षण की दिशा में आगे बढ़े। तो फिलहाल हम ये देख सकते हैं, इनके कारणों पर नजर डालें तो ऊर्जा ट्रांसमिशन जो लाइनों के साथ ये टकरा जाते हैं, जिससे विद्युत आघात से इलेक्ट्रिसिटी के ये शिकार हो जाते हैं, विद्युत आघात के शिकार हो जाते हैं। साथ ही साथ इनका जो शिकार करने वाले, चाहे वो मानव हो चाहे वो अन्य पशु हो, उनके वजह से भी बाधा आती है। व्यापक कृषि विस्तार मैंने आपको बताया है, इस वजह से भी ह्रास होता है। साथ साथ एक अन्य कारण भी दिखाई देता है, वो है प्रजनन की इनकी धीमी दर। इनकी प्रजनन की जो दर है वो काफी धीमी है। कई कई ऐसे पशु पक्षी होते हैं जिनके प्रजनन की दर तेज होती है, मतलब वो अंडे देते हैं या बच्चे देते हैं तो उनकी संख्या ज्यादा होती है, लेकिन इनकी संख्या एक समय में अंडे देने की जो संख्या है वो काफी कम है। तो ये भी एक कारण है। और एक वर्ष की अवधि तक इनके जो माता पिता होते हैं इनके चूजों की लगभग देखभाल करते हैं, तो इनके पलने का जो अवधि हम कह सकते हैं वो भी काफी स्लो है, धीरे पलते हैं। अमूमन आप पशु पक्षियों को देखते हैं वो जल्दी तैयार हो जाते हैं। साथ ही great indian bustard जो है वो परिपक्व पूरी तरह से होने में 3 से 4 वर्ष का समय लेता है, ये भी एक कारण के तौर पर आप देख सकते हैं। सुरक्षा की स्थिति को देखें तो आप क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी के साथ साथ अलग अलग जगहों पर, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की रेड लिस्ट में ये शुमार है। साथ ही साथ साइट्स में आप देखेंगे तो ये परिशिष्ट वन में है। प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर जो अभिसमय है सीएमएस में ये परिशिष्ट वन में है। इसके अलावा वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में भी अनुसूची एक में है। ये सारी बातें इस ओर इशारा करती हैं कि ये गंभीर रूप से संकट की अवस्था से गुजर रहा है। अब देखिए क्या है जीआईबी पुनर्प्राप्ति योजना और संरक्षण, अर्थात great indian bustard जो रिकवरी प्रोग्राम है वो क्या है। तो इसकी दिशा में जो प्रयास है 2011-12, हम देखें 2012-13 में पहला कदम इस दशा में इस दिशा में उठाया गया। साथ ही साथ पर्यावरण मंत्रालय और राजस्थान सरकार, इन दोनों ने बस्टर्ड और लेजर फ्लोरिकन रिकवरी प्रोजेक्ट के तौर पर शुरुआत की। 2016 में इसके लिए तैंतीस दशमलव आठ पांच करोड़ रुपए भी वित्त पोषित किया गया। सात वर्षों के लिए इस ये वित्त पोषण किया गया और पक्षी के आवास को कैसे बेहतर बनाया जा सके, साथ ही साथ संरक्षण प्रजनन कार्यक्रम, ये दो उद्देश्यों को लेके ये राशि आवंटित की गई। और इस बात को स्वीकृत किया गया कि इन पक्षियों के आवास को बेहतर करने की दिशा में काम किया जाएगा और साथ ही साथ जो संरक्षण प्रजनन कार्यक्रम है, अर्थात इनके प्रजनन को संरक्षण देकर आगे बढ़ाने की दिशा में प्रयास होगा। जुलाई 2018 में क्या हुआ, पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, राजस्थान वन विभाग और भारतीय वन्यजीव संस्थान, इन तीनों के बीच में एक त्रिपक्षीय समझौता हुआ और तीनों ने मिलकर एक समझौते पर हस्ताक्षर किया, जिसमें कुछ बातें तय की गई कि इन बातों के माध्यम से इसकी दिशा में सोचा जाएगा great indian bustard के संरक्षण को लेकर। इसमें क्या हुआ कि रामदेवरा और सोरसन, यहां पर यह हुआ कि दीर्घकालिक संरक्षण प्रजनन केंद्र जो है वो खोला जाएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि दोनों ये जो स्थान है ये दोनों राजस्थान में है, रामदेवरा जैसलमेर में है और सोरसन जो है वहां के बारह डिस्ट्रिक्ट में है। इसके अलावा टेलीमेट्री के आधार पर पक्षियों की ट्रैकिंग की जाएगी, साथ ही साथ उनके जनसंख्या को लेकर एक सर्वेक्षण किया जाएगा ताकि उनकी जो जनसंख्या वास्तु स्थिति है उससे अवगत हुआ जा सके। उनके आवास के प्रबंधन की दिशा में प्रयास किया जाएगा। तो स्थानीय समुदायों तक कैसे उनकी पहुंच है, उन उन तक स्थानीय समुदायों की कैसे पहुंच है, इस टाइप की जो क्षेत्रीय अनुसंधान परियोजनाएं हैं उसको लागू करने को लेकर ये इस प्रकार के जो विचार विमर्श है ये 2018 में किए गए। अब प्रजनन केंद्र जो खोले गए, जो 2018 में ये बातें तय हुई, उसमें जो प्रजनन केंद्र खोले गए उस उन प्रजनन केंद्रों की क्या उपलब्धि रही अब तक, उस पर एक नजर डालते हैं। तो देखिए जो ब्रीडिंग सेंटर खोले गए उसमें 40 ग्रेट इंडियन बस्टर्स जो है वो फाउंडर पॉपुलेशन उनकी हमको दिखाई दे रही है। इसमें अंडों को एकत्र किया गया, कुछ अंडे कहां से लाए गए, जैसे कि 29 अंडे आप देख रहे हैं जंगल से इकट्ठे किए गए और 11 जो हैं खुद प्रजनन केंद्र में मेटेड हुए थे। तो ये अंडे कलेक्ट किए गए और इन प्रजनन सेंटर में, इन प्रजनन केंद्रों में इनको संरक्षित किया गया। साथ ही साथ 2018 का जो त्रिपक्षीय समझौता था उसके अनुसार ये बात तय थी कि एक स्टैंडर्ड होगा, एक मानक होगा कि न्यूनतम कम से कम 20 जो है वो वयस्क पक्षी होंगे जिसमें 15 मादाएं होंगी। अब यहां पर आप देखें वो संख्या 40 दिखाई दे रही है, मतलब ये और संतोषजनक स्थिति है। साथ ही साथ अगर हम देखें तो डब्ल्यू की जो योजना है उसमें यह था कि world life of world wild life institute of India की अगर हम बात करें तो वो कहता है कि जो कैप्टिव ब्रीड बर्ड्स हैं, अर्थात जो संरक्षित प्रजनित पक्षी हैं, यहाँ पर जो संरक्षित रखे गए हैं, उनको जब तक जंगल में छोड़ा नहीं जाता तब तक प्रति वर्ष जो है कम से कम चार से छह अंडे प्रति वर्ष इकट्ठे करना हम जारी रखेंगे, इस परियोजना को और आगे बढ़ाते रहेंगे, जिससे कि great indian bustard के संख्या में इजाफा होता रहेगा। तो ये एक उपलब्धि के तौर पर हम देख सकते हैं इस प्रजनन केंद्र की। साथ ही आगे की क्या योजना है, तो आगे की ये योजना है जो great indian bustard है और लेजर फ्लोरिकन है, इन दोनों के संरक्षण के लिए अगले चरण की जो अवधि है वो 2024 से लेकर 2033 तक की है। पूरी अवधि जो बात करेंगे, जो अगला चरण होगा इसका, इस दिशा में अब काम किया जाएगा। साथ ही साथ तत्काल जो अगला चरण है वो 2029 तक है, मतलब जो पूरा विस्तार है इस अवधि का वो 2024 से 33 तक है, लेकिन बिना रुके जो अगली अवधि है वो कब तक है, वो 2029 तक है। इस परियोजना का लक्ष्य क्या है, तो इस परियोजना का लक्ष्य यही है कि राजस्थान में जो रामदेवरा है वहां पर सीबीसी का उन्नयन किया जाए और सोरसन में लेजर फ्लोरिकन सीबीसी का विकास पूरा करना होगा। रामदेवरा में कृत्रिम गर्भाधान के लिए एक नई प्रयोगशाला भी यहां पर इसमें शामिल है जिसका कि उपयोग किया जाएगा, उस प्रयोगशाला को विकसित किया जाएगा और यह टारगेट है कि 2026 से ये योजना पूरी कर ली जाएगी, इसका उपयोग किया जाएगा 2026 से इसको तैयार करके। तो ये इसका उद्देश्य है आगे इसमें और एक कदम बढ़ने की तरफ अग्रसर होने की दिशा में। अब great indian bustard की सुरक्षा के लिए कुछ अन्य कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं, उन कार्यक्रमों पर एक नजर डालें। जैसे एक जुगनू पक्षी डायवर्टर है, इस परियोजना की अगर बात करें तो इसमें जो बिजली लाइनें हैं उन पर इसको स्थापित किया जाएगा एक फ्लैप के तौर पर, एक रिफ्लेक्टर के तौर पर, जो कि परावर्तक के जैसे चमकेगा, जैसे जुगनू चमकता है, क्योंकि ये जो पक्षी होता है इसकी जो सामने की दृष्टि होती है वो कमजोर होती है और ज्यादातर जो दुर्घटना होती है इनके सामने के देखने की क्षमता कमजोर होने की वजह से होती है और इनके बड़े आकार की वजह से होती है। तो इस परियोजना के माध्यम से बिजली लाइनों पर इसको स्थापित करके एक रिफ्लेक्टर के तौर पर स्थापित रहेगा, जिससे कि ये पक्षी उसको दूर से ही देख पाएंगे और उससे बचेंगे। ये 50 मीटर की दूरी से पक्षी देख सकते हैं और बिजली लाइनों पर टकराने से वो बच सकते हैं, अपने उड़ान का रास्ता बदल सकते हैं। साथ ही कृत्रिम हैचिंग की व्यवस्था, इसके लिए भी कार्यक्रम है। इसमें संरक्षण प्रजनन कार्यक्रम 2019 में जंगलों से अंडे एकत्र करके और कृत्रिम रूप से अंडे सेने का काम किया जाएगा। जैसा कि अंडे सेने का काम पक्षी स्वयं करता है, लेकिन इसमें कृत्रिम रूप से ये काम किया जाएगा, जिससे कि ये काम किया भी गया, इसमें सफलता भी मिली। 21 जून 2019 को आप देखेंगे पहला चूजा निकला और इससे इस चूजे का नाम यूनो रखा गया। तो इस कार्यक्रम को भी चलाया जा रहा है जीआईबी की सुरक्षा के मद्देनजर रखते हुए। साथ ही साथ कुछ अन्य कार्यक्रम है, जैसे राष्ट्रीय बस्टर्ड पुनर्प्राप्ति योजना, संरक्षण प्रजनन सुविधा है, प्रोजेक्ट great indian bustard है, ये अन्य योजनाएं भी चलाई जा रही हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो इनके विनाश का एक बहुत बड़ा कारण ये था, उसको देखते हुए जो कि इनका शिकार किया जाता था विभिन्न पशुओं के द्वारा, मॉनिटर लिजर्ड के द्वारा, चाहे लोमड़ी के द्वारा, कुत्तों के द्वारा। तो एक काम किया गया कि इस प्रकार के जितने शिकारी तत्व थे उनको जो ग्रेट इंडियन हम कह सकते हैं डेजर्ट था, उस जगह से जहां पर इनकी संख्या पाई जाती है वहां से इनको स्थानांतरित करने की दिशा में प्रयास किया गया। साथ ही जो डेजर्ट नेशनल पार्क है आप देखेंगे वहां के आसपास जो 23 ऐसे गांव थे वहां से 801 कुत्तों की नसबंदी की गई। तो ये कुछ प्रयास थे। तो डेजर्ट नेशनल पार्क पर एक नजर डालें तो ये जैसलमेर और बाड़मेर जिले के भीतर भारत की पश्चिमी सीमा पर इसकी स्थिति है और यहाँ पर great indian bustard तो पाया ही जाता है। साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे राजकीय वृक्ष खेजड़ी भी राजस्थान का पाया जाता है, राजकीय पुष्प रोहिड़ा इस उद्यान में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। 1980 में यूनेस्को द्वारा इसको विश्व विरासत स्थल के रूप में विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया और उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय उद्यान इसको घोषित कर दिया गया था। वहीं इसी से संबंध एक अन्य पहलू है कच्छ बस्टर्ड अभयारण्य, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। तो कच्छ बस्टर्ड अभयारण्य जो है वो भारत के गुजरात के कच्छ जिले में है, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, वहां नलिया के पास ये स्थित है। और ये देश का इसकी खास बात यह है कि सबसे छोटा अभयारण्य है, ये सिर्फ दो वर्ग किलोमीटर में फैला है। तो ये भी कुछ अन्य तथ्य थे। तो इन सारे प्रयासों के माध्यम से ये कोशिश की जा रही है कि great indian bustard को संरक्षित किया जाए, उसको बचाया जाए। चलते हैं अगली परिपाटी अभ्यास प्रश्न की तरफ। उससे पहले आपको सूचित कर दें कि Drishti IAS की तरफ से एनसीईआरटी कोर्स संचालित है दृष्टि लर्निंग ऐप पर और इसमें एडमिशन ओपन हो चुका है। कक्षाएं 9 जुलाई से प्रारंभ हो रही हैं। इससे संबंधित किसी भी क्वेरी के लिए आप इस दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आज का अभ्यास प्रश्न आपके लिए, जिसकी जिम्मेदारी आपकी है, इसका जवाब देने की। प्रश्न है, डेजर्ट नेशनल पार्क को कब विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया? 1980, 75, 1970 यानी में से कोई नहीं। तो उम्मीद है आप सही और सटीक जवाब जरूर देंगे। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।